मद्दय परदेश में एक पार फिर इंशानियत को समसार करने वाली वारदात सामने आई है सूबे के स्वीपुरी जिले में दलित युकों के मुप पर समुदाई विसेश के लोगों ने कालिक पोट दी और मुप के अंदर मैला ठोक दिया बताया जा रहा है गले के अंदर चपलों की माला पहना कर गाउं गाउं घुमाया आपको बता दें पुलिस ने दोनों युकों के साथ किये गए अमानवे वहवार और उनके साथ मारपीट करने के आरोप में अलपसंख्यक समाज के साथ लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है बताया जा रहा है कि आरोपियों ने दलित युवक अनुद चाटव और संतोस केवट के महुप पर कालिक पोतने के बाद चपलों की माला पहना कर करीब तीन किलोमीटर तक जलूस निकाला और घुमाया पीडित के भाई ने जाचंद जाटव ने समाज के बड़े बुजुर्कों को साथ लेकर पुलिस अधिक सक काराले पहुँचकर गयापन दिया पीडितों का कहना है कि जमेन को विवाद को लेकर उन्हें घर बुलाया गया तुसे समुदाय के लोगों ने घर बुलाकर दोनों को बेजज़त किया उनके उपर मेला फेका उसके बाद चेहरे पर कालिक पोत कर मुह में मेला धूस दिया चपलों की माला पहना कर गाउं गाउं गुमाया पिछले कुछ तिनों में मद्धय पर्दिश से दलितों को पर दो बड़ी घर नहीं सामने आई हैं इन घर नाओं को लेकर आपकी क्या परति के लिए है हमें कॉमेंट में जरूर बताए